राम आएंगे तो अंग ना सजाओंगी दीप जला के दिवाली मैं मनाओंगी मेरे जनम के सारे पाप मिटे जाएंगे राम आएंगे जे हैं दोस्तों तो राम आएंगे गाना बहुत ही पॉपुलर हुआ बहुत लोगों ने इसके रील्स बनाए इतना ज़्यादा पॉपुलर हो गया कि मंत्री केंद्री मंत्री प्रधान मंत्री सभी लोगों ने इसके रील्स बनाए सभी लोगों ने इस गाने को बहुत ज़्यादा पसंद किया तो क्या आप जानना नहीं चाहोगे कि इस गाने को बनाने वाली इस गाने को गाने वाली ये लड़की है कौन आखिर किस तरीके से चर्चे में आई राम आएंगे तो अंगना सजाओंगी गाकर यूँ ही अपलोड कर दिया थे ये गाना तो बताते हैं चपरा की स्वाती जी हाँ दोस्तों चपरा की स्वाती मिस्तरा ने इस गाने को गाया है जो की बहुत ज़्यादा वायरल हुआ और केंद्री मंत्री ने भी बहुत सारी रिल्स इस पे बनाई है तो राम आएंगे तो अंगना सजाएंगे इस गाने से वाइरल हुई छपरा की स्वाती मिसरा जो जब घर आई तो मीडिया का ताता लग गया उनके घर के बाहर और बहुत सारे इंटरव्यूज लिए गए वो रातो रात फेमस हो गई मुंबई में अभी स्वाती जो है अपना करियर बना रही है और इनके यूट्यूब पे तीन चैनल है जिस पर लाखों में सब्सक्राइबर है जिया दोस्तों और वो अपने गाने को एक नई आवाज में एक नई धुन में गाना गाती है और वीडियो अपलोड करती रहती है तो उनके तीन चैनल है जिनके बहुत सारे सब्सक्राइबर है और इनके गाने को काफी जादा दोस्तों पसंद किया जाता है तो चलिए बताते हैं इनकी जीवनी के बारे में आखिर ये है कौन कहां से आई है और इनके माता पीता कहा है इनका घर कहा है आगे ये क्या कर रह तो बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ का एक सुन्दर उधारन पेश किया है स्वाती को असलने बियाइटी मेसरा से एंबिया की पढ़ाई करने वाली बैंक मैनेजर तीस साल की सुवाती को बच्पन से मॉडलिंग का सौक था लोग क्या कहेंगे इसकी परवाक ये भी नान होने मॉडलिंग में अपने पाउं बढ़ाई लोग तो कहेंगे ही आप अच्छा कीजिए बुरा कीजिए फिर भी लोग आपको ताने मारेंगे लेकिन आपकी इच्छा क्या है आपको क्या करने की इच्छा है वो अगर आप करेंगे और आप उस पे लगे रहेंगे तो आप एक दिन जरूर फेमस हो जाएंगे सारन के जिलत सिक्षा पदाधिखारी कौशल की सोर वसिक्षिता सुजाता कुमारी की पुत्री स्वाति कौशल मिसेज बिहार जुनी गई है निन्ने के अनुसार मिसेज बिहार का ताज स्वाती कोशल को मिला मिसेज बिहार बनने के लिए स्वाती ने कहा कि वो नौकरी के साथ साथ अपनी प्रतीभा को लेकर आगे बढ़ना चाहती है छप्रासहर के सूता पटी में स्वाती का ननिहाल है दोस्तों वो अक्सर अपने ननिहाल आते जाते रहती है और भाण जी की मिसेस बिहार का किता मिलने पर मामा पपू जैसवाल वा पंकर जैसवाल ने कहा कि सारन के लिए गोरव की बात है मिसेस बिहार की चमचमाती ट्रॉफी हासिल करने वाली स्वाती ने कहा कि अभी भी बेटियों को जो लुख समझते हैं वो बोज है इन्हें जवाब देना बहुत ज़्यादा जरूरी है और यह अवार्ड उनके लिए सपने जर्सा है और इस अवार्ड के साथ वा और भी महनत कर रहे है और आगे भी कमपेटिशन में भाग लेती रहेंगे जब उन्हें मीडिया वाले ने घेरा मीडिया वाले जब उनके घर गया तो उनके पापा के सामने उन्होंने अपना इंटर्व्यू दिया और बहुत ही अची तरीके से जवाब दिया मतलब स्वाती का भोचपुरी जो है वह मदर टंग है ठीक है वो छपरा की है तो भोचपुरी में ही बाते करती हैं तो भोचपुरी गाने भी गाती हैं लेकिन जब mitia वाले ने सवाल किया कि क्या भोचपुरी में जो गंदे गाने होते हैं आप गाएंगी तभी उन्होंने का कि नहीं मैं गंदे गाने कभी नहीं गाओंगी क्योंकि मुझे बहुत सारे ओफर ऐसे आये हैं मेरे पास बहुत सारे ऐसे ओफर आये गाने के लिए लेकिन मैं कभी भी इस तरीके के गाने नहीं गाओंगे मेरा गाना हमेशा साफ सुत्रा और अच्छा रहेगा तभी उसके पापा से पूछा जाता है कि सर्व आप ने किस तरीके से इन्हीं गाना-गाना सिखाया वो कहते हैं हसी मजाक में कहते हैं कि जब ये रोटी बनाती थी तभी गाने गुनगुनाय करती थी रोटी तो बनती नहीं थी जल जाती थी बट इसके गाने हीट हो जाते थे तो इसी तरीके से धीरे धीरे गाने की सुरुवात होती गई गाने सिखाते गार वो इस तरीके से गाने नहीं सिखाते थे कि वो एक दिन जाकर फेमस हो जाएगी वो एक मतलब एक क्लास होता है वो उस क्लास के जरिये ही उस म्यूजिक को आगे बढ़ा और इस तरीके से आज वो रातो रात फेमस हो जाती है तो बहुत महनत होती है इसके पीछे जो कि लोगों को नहीं पता है काफी महनत करती है वो और उस गाने को एडिट करती है उस गाने को अच्छे आवाज में करती है बहुत सारी महनत करती है वो और वो कहती है कि आगे भी इसी तरीके का सिलसिला जारी रहेगा अभी तो सुरुवात है आगे में और भी बहुत जादा कुछ करने वाली हूँ उसने का कि वह नारी सकती कर इनके छेत में काम करेंगे और महिलाओं को भी बताएंगी कि जीवन में आगे बढ़ने के लिए शादी बाधक नहीं है बलकि स आगे बढ़ें तो इसी तरीके से उनके माता पिता उनके परिवालवारे काफी जादा खुस है उन्होंने बहुत ही अच्छा गाना गाया और वह कहती है इस गाने के बारे में कि मैंने जस्ट ऐसे ही अपलोड कर दिया था वीडियो मुझे नहीं लगा था कि यह गाना इतन लोगों को पसंद आ सके थोड़ा म्यूजिक हट कर उन्होंने ट्राइ किया और इस गाने को इसी तरीके से फेमस होता हुआ देखकर काफी ज्यादा लोग खुशी हुए बहुत ज्यादा रिल्स बनी बहुत ज्यादा वीडियो बनी तो क्या कहते हैं इस बारे में मैंने सब्सक्राइब करके बैल आइगन को प्रेस कर दीजिए बाद चलिए धन्यवाद